नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Jeevan Kosh. दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि ब्रेकफास्ट जो होता है वो दिन का सबसे इम्पॉर्टेंट मील होता है और इसे स्किप बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि अगर आपको पूरे दिन एनर्जी से भरपूर रहना है, एक्टिव रहना है, तो आपको अपना ब्रेकफास्ट हेल्दी बनाना चाहिए। अब सवाल यहाँ पर ये उठता है कि भाई ऐसी कौन सी हेल्दी हेल्दी चीज़ें हैं जो हमें अपने ब्रेकफास्ट में इंक्लूड करनी चाहिए, यानी कि खानी चाहिए। तो आज के वीडियो में हम आपको बताते हैं क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ब्रेकफास्ट में खानी चाहिए और क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अपने ब्रेकफास्ट में बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की। दोस्तों, आपको अपने ब्रेकफास्ट में सिट्रस फ्रूट यानी कि खट्टे फल नहीं खाने चाहिए। दोस्तों, ये तो हम सब जानते हैं कि जो सिट्रस फ्रूट होते हैं वो विटामिन सी का अच्छा खासा सोर्स होता है, जिससे हमारी इम्यूनिटी बिल्ड होती है। लेकिन आप शायद ही जानते होंगे कि अगर हम खाली पेट खट्टे फल खाते हैं, जैसे कि संतरा, मौसम्बी, नींबू, कीवी, ये सब खट्टे फल हैं और खाली पेट अगर हम इन्हें खाएं तो हमें एसिडिटी की समस्या हो सकती है, जिसके कारण ब्लोटिंग, हार्टबर्न और गैस्ट्रिक जैसी समस्या हो सकती है। इसीलिए खाली पेट ब्रेकफास्ट में आप कभी भी खट्टे फलों को इंक्लूड ना करें। लेकिन अब यहाँ पर सवाल उठता है कि भाई फल तो खाना अच्छी बात होती है, वो भी ब्रेकफास्ट में। तो हाँ, हम भी बोल रहे हैं फल खाना अच्छी बात होती है, लेकिन सिट्रस फ्रूट नहीं खाएं। उसके बजाय आप पपीता खा सकते हैं, उसके बजाय आप वाटरमेलन खा सकते हैं। इसके अलावा आप बनाना ले सकते हैं। देखिए, वाटरमेलन यानी कि तरबूजे में आपको बहुत सारा पानी मिलेगा, जो आपके एम्प्टी स्टमक के लिए बहुत अच्छा है। साथ ही आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। और पपीते के साथ भी यही कुछ कहानी है। पपीता अगर आप एम्प्टी स्टमक में खाते हैं तो ये आपकी कॉन्स्टिपेशन की समस्या को दूर करता है, साथ ही डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। और बनाना तो आपको पता ही है, अच्छा खासा आयरन का सोर्स होता है। तो आप एम्प्टी स्टमक में अगर आपको फ्रूट्स लेना है तो आप ये सब फ्रूट्स ले सकते हैं, लेकिन सिट्रस फ्रूट नहीं लेना। दूसरी चीज़ है, आपको अपने ब्रेकफास्ट में कभी भी तले हुए आइटम जैसे कि समोसा, जलेबी, कचौड़ी, ब्रेड पकौड़ा, वड़ा, पूरी भाजी जैसी चीज़ें नहीं खानी। जी हाँ, एज अ इंडियन हम लोग तला भुना खाना बहुत पसंद करते हैं, लेकिन ब्रेकफास्ट में अगर हम इसे लेते हैं तो ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा गलत साबित हो सकता है। इन सब में काफ़ी ज़्यादा तेल का इस्तेमाल होता है। इतना ऑयली खाने से कैलोरीज की मात्रा काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जो हमें ओबेसिटी की ओर ले जाती है और हमारा मोटापा बढ़ जाता है। इन सब ऑयली फूड आइटम की जगह हम उपमा, पोहा या प्लेन डोसा, इडली, चीला ये सब बनाकर अपने ब्रेकफास्ट को हेल्दी बना सकते हैं। चाय या कॉफ़ी के साथ टोस्ट नाश्ते के लिए सभी का पसंदीदा है, लेकिन ये हमारे हेल्थ के लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है।
वाइट ब्रेड में बहुत कम या बिल्कुल भी ना के बराबर न्यूट्रिएंट होते हैं और जब हम उन पर जैम या चॉकलेट सॉस या फिर सॉस फैलाते हैं तो वो बिल्कुल भी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए ख़राब बन जाता है। इसीलिए आपको कभी भी अपने ब्रेकफास्ट में वाइट ब्रेड नहीं लेनी चाहिए। इसकी जगह आप मल्टीग्रेन ब्रेड ले सकते हैं या ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं। अगला फूड आइटम है पैक्ड फ्रूट जूस। दोस्तों, डॉक्टर हमेशा हमें हर दिन फलों के जूस पीने की सलाह देते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि वो उतने स्वस्थ यानी कि वो उतने हेल्दी नहीं हैं जितना हम सोचते हैं। कुछ पैकेज्ड जूस में बहुत कम मात्रा में रस होता है और चीनी के साथ मीठा होता है, जो मोटापा, डायबिटीज़ और साथ ही कई तरह के अन्य पुरानी बीमारियों का कारण बन सकता है। इसीलिए जब भी आप फ्रूट जूस पिएं तो सुबह के वक्त फ्रेश फ्रूट जूस पिएं और खाली पेट कभी भी जूस नहीं पिएं, क्योंकि ये एसिडिटी बनाता है। खाली पेट हमें कभी भी चाय या कॉफ़ी नहीं पीनी चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो भाई बिल्कुल ही अलग बात हो गई कि ब्रेकफास्ट में चाय या कॉफ़ी ना पिए तो कैसे पूरा दिन चलेगा। अगर आपको चाय कॉफ़ी पीने की आदत है तो आप ब्रेकफास्ट खाने के बाद करीब 15 से 20 मिनट के बाद चाय या कॉफ़ी पी सकते हैं, क्योंकि देखिए अगर आप खाली पेट चाय पीते हैं, जो कि ज़्यादातर लोगों की आदत होती है बेड टी पीने की, तो वो बहुत ही ख़राब आदत होती है। ये हमारी बॉडी का पूरा हाइड्रेशन लेवल बिगाड़ देती है और बॉडी को डिहाइड्रेट कर देती है। इसीलिए कभी भी खाली पेट आप चाय या कॉफ़ी का सेवन ना करें। अगर आपको सुबह उठते ही चाय पीने की आदत है या कॉफ़ी पीने की आदत है, वो भी खाली पेट, तो आप इसको रिप्लेस कर दीजिए हर्बल टी के साथ, जो आपकी स्किन के साथ साथ आपकी बॉडी के लिए भी हेल्दी होगी। दोस्तों, हमने भी अपने चैनल पर कई सारी हेल्दी और हर्बल टी की रेसिपीज़ शेयर की हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाला हुआ है। दोस्तों, बहुत से लोगों की आदत होती है कि सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में वो सैलेड खाना पसंद करते हैं, वो भी स्पेशली टमाटर। दोस्तों, आपको बता दें टमाटर में कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जिसे हमें खाली पेट नाश्ते के वक्त नहीं करना चाहिए, जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं। टमाटर में मौजूद टैनिक एसिड पेट में एसिडिटी को बढ़ा देता है और वो गैस्ट्रिक अल्सर की वजह बन जाता है। टमाटर को आप लंच या डिनर में सैलेड के रूप में खा सकते हैं। हम में से ऐसे कई लोग होंगे जिन्हें चटपटा खाना बहुत पसंद है और ब्रेकफास्ट में अगर कुछ चटपटा नाश्ता मिल जाए तो बात ही क्या, लेकिन नाश्ते में स्पाइसी खाना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इससे आपको सीने में जलन की समस्या हो सकती है, साथ ही गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम हो सकती है, एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लोटिंग की समस्या भी हो सकती है। दोस्तों, आप अपने नाश्ते में लाल मिर्च या हरी मिर्च की जगह काली मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि क्या क्या ऐसे फूड आइटम हैं जो आपको अपने नाश्ते में बिल्कुल नहीं लेने चाहिए और क्या क्या ऐसे फूड आइटम हैं जो आप अपने नाश्ते में ले सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन ऐसे ही हेल्दी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। आपको Jeevan Kosh को सबसे पहले सब्सक्राइब करना होगा।